रामदाना का पीछे में पौधा देख रहे हैं, इसके फल भी पिंक रंग के होती है, उसके बाद में सब मतलब कि हरे रंग का भी होती है। अब ये जो किसान अभी लगा चुके हैं उसमें जो है अभी इनको हो सकता है कि एक बार खाद देने की आवश्यकता है। ये चूँकि हमारे मतलब कि धान फसल में आता है, मतलब कि कहिए कि झूठा धान फसल, इसको सूडो सीरियल भी कहते हैं। इसमें जो है कि अगर खाद की मात्रा जो हम देते हैं, पहले तो पोटास का पूरा मात्रा, फिर उसके बाद में फास्फोरस का पूरा मात्रा और आधा हिस्सा जो है हम खाद को बुआई के समय ही दे देते हैं और आधे खाद को दो बार में बांट बांट देते हैं। जो एक जो है जब पहला इरिगेशन देते हैं तब देते हैं, दूसरा जो है जब फली उली आने लगता है उस समय इसको मतलब कि दूसरा इरिगेशन के समय भी दे देते हैं। बीमारी वगैरह बहुत कम लगा करती है, ठीक है, तो इसलिए ये ऐसे भी रेसिस्टेंट है, इसमें कोई बहुत ज़्यादा रोग की थाम की ज़रूरत नहीं है। बीमारी वगैरह से बचना है तो अगर जैसे दीमक वगैरह लगता है तो इंसेक्टिसाइड वगैरह का अगर कहीं पर भी दीमक वगैरह का प्रभाव लगे तो दीमक से जो है फोरमेट वगैरह या फुराडन वगैरह ये सब भी को जो है हम अप्लाई कर दें, जो कि पाँच परसेंट के हिसाब से हो जाता है, पच्चीस किलो प्रति हेक्टेयर के हिसाब से जब खेत तैयार करें उसी समय दे दें। लेकिन हमारे यहाँ चूँकि नमी को संरक्षित करने का मिट्टी की मतलब कि क्षमता नहीं है, इसलिए हमें जो है कम से कम छः पाँच से छः पानी जो है इसे देना पड़ेगा। और 20 दिन के 25 दिन के इंतराल अंतराल पर जब देख लें कि पौधा में मतलब कि नमी की कमी न लगे, आप मिट्टी को उठा के गोला बना के देख लें, अगर गोला बन जाता है तो इसका मतलब नमी है, अगर उसमें गोला नहीं बनता है मिट्टी में से तो आप समझ लें कि उसमें नमी की आवश्यकता है, सिंचाई की आवश्यकता है। चूँकि हमारे क्षेत्र जो है एक ढलान टाइप का है, तो इसमें जो है हमें छोटा-छोटा प्लॉट में करके इसको बुआई करें और उसका सिंचाई करें। सिंचाई करते समय ध्यान रखें कि अगर तीन से तीन बटा चौथाई हिस्सा, कहने का मतलब पचहत्तर परसेंट जो है अगर पानी पट गया है तो पच्चीस परसेंट अपने आप पट जाएगा। तो इस ख्याल से ध्यान रखकर मतलब ओवर इरिगेशन मतलब ज़्यादा पानी न दें, इसलिए इसका ध्यान रखें कि पचहत्तर प्रतिशत अगर ज़मीन आपका प्लॉट जो है पट गया हो तो उसको पानी को दूसरे प्लॉट में डाल दें, जिससे कि आपको मतलब कि ज़्यादा ओवर इरिगेशन नहीं हो। जो बीज उत्पादन के लिए रजिस्ट्रेशन जहाँ होता है उनसे हमको कांटेक्ट करके अपना एरिया को पहले बता देना है कि हाँ इस एरिया में हम कर रहे हैं, कितना एरिया है इस बता देना है। उस एरिया के अनुसार से आपको मतलब कि जो उसका चार्ज है वो आपको जमा कर देना होगा। और उसके बाद में अभी चूँकि फूल आ रहा है, इस समय जो है एक बार जो निरीक्षक होते हैं उनको बुलाकर जो आपका खेत है उसका एक बार निरीक्षण करा लें, ताकि वो देख लें। वो अगर जब तक वो मान नहीं लेंगे, वो समझ नहीं लेंगे, जान नहीं लेंगे कि हाँ आपका खेत एक समान है, उसमें कोई इम्प्योरिटी नहीं है, तब तक वो आपका खेत को बीज के लिए मान्यता नहीं देंगे। तो इस समय जब फूल निकल रहा हो तो उस समय एक बार करा लें। जिस समय पकने लगता है उस समय उन्हें बुला लें खेत में, वो निरीक्षण कर लेंगे तो आपका खेत का होगा। ये निरीक्षण की प्रक्रिया जो है बीज उत्पादन में बहुत ज़रूरी है। इसमें जो है पृथकता दूरी जो कहते हैं कि एक प्लॉट से दूसरे प्लॉट की दूरी होता है, ये 300 मीटर के लगभग है। ये 300 मीटर की दूरी में दूसरा और भी जो है मतलब कि रामदाना की खेती या पौधा नहीं होनी चाहिए। पौधा में जो है रोग का बहुत कुछ बहुत ज़्यादा है नहीं, ठीक है। अगर कोई रोग लगता भी नहीं है ज़्यादा, इसलिए ये मतलब कि एक तरह से रेसिस्टेंट टाइप का पौधा है, जिसको कि हाँ इसमें जो है खाद वगैरह का सिम्टम आता है। जब डिफिशियंसी होती है तो नीचे से पत्ती जो है पीला पड़ने लगता है, जो आपको ये दर्शाता है कि इसमें जो है खाद की आवश्यकता कमी हो गई है। तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रखें। तो दो बार जो है, दो बार जो आप आपने पैसल में हाफ दे दिया, दो बार जो है इरिगेशन के रूप में, दो इरिगेशन के बीच में देंगे, एक फूली फल के समय, दूसरा जो पहला इरिगेशन के समय, तो आप जो है इसको दे दिए होंगे। उसके बाद में भी अगर पौधा का बढ़वार अच्छी तरह से नहीं हो तो आप एक कोशिश करें कि दो परसेंट यूरिया का आप छिड़काव कर दें।